Hello friends, welcome to Royal Study tradition of success. Friends, आज के इस वीडियो में हम जीके के बारे में डिस्कस करने वाले। जीके का ये पार्ट 25 रहेगा और 24 तक हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। यदि आपने अभी तक वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप जाकर आई बटन पर और डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह उसकी लिंक मिल जाएगी आपको, वहां जाकर आप वो वीडियो देख सकते हैं। यहाँ पे इस वीडियो में हम टॉप 40 प्लस जो क्वेश्चन है वो डिस्कस करेंगे आपकी एग्जाम के लिए। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही आईएमपी जो क्वेश्चन होंगे वो डिस्कस करेंगे हम। इस जो सीरीज चल रही है हमारी, इसमें करीबन 1500 से 2000 क्वेश्चन के बीच में पूरे डिस्कस करेंगे ताकि आपका यहाँ से कोई भी क्वेश्चन बाहर ना जाने पाए सामान्य ज्ञान में। तो देखिए सामान्य ज्ञान की बात कर रहे हैं हम, और जो करंट अफेयर है उसकी सीरीज हमारी चल रही है, डेली करंट अफेयर आपको मिल रहा है, तो वहाँ पर जाकर आप डेली करंट अफेयर कवर कर, कर लीजिए डेली वाइज, तो आपका इकट्ठा ना नहीं होएगा ज़्यादा और उससे आपको डेली का पता भी चल जाएगा। तो वहाँ पर जाकर आप डेली की जो वीडियो से देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यदि आप MP police MPSI constable 2019 के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आप परीक्षा ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ पे आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगी, बहुत ही अच्छी टेस्ट सीरीज प्रोवाइड की जा रही है। आप इससे जो कि सब इंस्पेक्टर और कांस्टेबल दोनों की एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी टेस्ट सीरीज दोनों के लिए यहाँ पे आपको मिल जाएगी। आपको इतना करना है कि आपको गूगल प्ले स्टोर पर जाकर इसको डाउनलोड करना है, सर्च करना है परीक्षा ऐप, परीक्षा नाम से सर्च करना है, यहाँ पे यह आ जाएगा, या फिर डिस्क्रिप्शन में इसके लिंक है, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर इसको कर सकते हैं। यदि आप हमारे कूपन कोड ROYJGOV40 को यूज करते हैं तो अभी आपको इस पर 40% का पूरा Discount मिल रहा है। तो यहाँ से जाकर आप इसको परचेस कर सकते हैं और आप कूपन कोड को यूज करेंगे जब भी आपको ये Discount मिल पाएगा। तो यहाँ पर आप ये कूपन कोड यूज कर लीजिए। फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले आपके मोबाइल पर मिलती रहे। तो चलिए हम देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। पार्ट इसके जो अगला पार्ट था उसमें हमने क्वेश्चन दिया था आपको कि मध्य प्रदेश में नोट प्रिंट प्रेस कहाँ स्थित है। भोपाल, होशंगाबाद, देवास, जबलपुर। आपका इस पर राइट आंसर भी हमें मिले, बहुत सारे लोगों ने इसका सही आंसर हमें क्लिक करके बताया। तो इसका राइट आंसर है देवास। जी हाँ, देवास में स्थित है नोट प्रिंट प्रेस। ओके, तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। आज के क्वेश्चन की और आगे बढ़ते हैं, क्या क्वेश्चन हम आपके लिए लेके आए जिसका आंसर आप आज का आपका क्वेश्चन है मध्य प्रदेश में सिक्योरिटी पेपर मिल कहाँ स्थित है। तो देखिए यहाँ पे आपको इस पर चार ऑप्शन मिले, भोपाल, उसके बाद में होशंगाबाद और देवास, नेक्स्ट है आपका जबलपुर। तो यहाँ पे देखिए चार ऑप्शन आपको मिले, इसका राइट आंसर आपको क्लिक करके बताना है कि मध्य प्रदेश में सिक्योरिटी पेपर मिल कहाँ स्थित है। I hope कि आप सभी को इसका राइट आंसर पता होगा, बट आप फिर भी कमेंट करके बताइए आपको पता है या नहीं है इसका राइट आंसर। तो आप जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए। फ्रेंड्स, आज के क्वेश्चनों के लिए आगे बढ़ते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्षेत्र के संदर्भ में इनमें से कौन सा सबसे बड़ा महाद्वीप है। तो कौन सा महाद्वीप जो कि सबसे बड़ा है क्षेत्रफल की दृष्टि से यहाँ पे पूछा गया है। तो यहाँ पे देखिए ऑस्ट्रेलिया, एशिया और अफ्रीका, यूरोप। तो आप सभी को पता ही है जो एशिया जो महाद्वीप है ये क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा महाद्वीप है। तो यहाँ पर आपका एशिया जो है कि डायरेक्टली राइट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। जमनी नदी का उद्गम स्थान कहाँ है? मोस्ट आईएमपी जमनी नदी पिछली बार आपके एग्जाम में पूछा गया था क्वेश्चन कि जमनी नदी, नई नई नदियों के नाम पूछे गए थे। तो यहाँ पे जमनी नदी भी उसमें शामिल है। तो जमनी नदी का जो उद्गम हुआ है वो हुआ है सागर से। जी हाँ, सागर से इसका जो कि उद्गम हुआ है जमनी नदी का। तो यहाँ पर आप ये याद रखिए सागर जमनी नदी।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, किसी प्रदेश के राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्यपाल की जो नियुक्ति करते हैं वो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है राज्यपाल की नियुक्ति। ओके, तो यहाँ पर आपको ये याद रखिए। और मध्य प्रदेश की जो वर्तमान राज्यपाल है वो है, आप कमेंट करके हमें बता दीजिए। I hope कि आप सभी को इसके बारे में पता है, तो आप जल्दी से कमेंट करके बताइए कौन जो कि मध्य प्रदेश की वर्तमान राज्यपाल है। तो यहाँ पर आपका राष्ट्रपति जो कि राज्यपाल की नियुक्ति करते हैं। नेक्स्ट, किस पर्वत के तिब्बती नाम का अर्थ विश्व की देवी माँ है? तो कौन सा पर्वत है जिसका तिब्बती नाम का अर्थ जो कि विश्व की देवी माँ है? तो ये आपका रहेगा माउंट एवरेस्ट। माउंट एवरेस्ट जो पर्वत है उसकी तिब्बती नाम का अर्थ विश्व की देवी माँ है। तो यहाँ पर आपका डायरेक्टली आंसर आ जाएगा माउंट एवरेस्ट। आगे बढ़ते हैं, ख्याल गायन के लिए विख्यात इंदौर घराने की स्थापना किसने की थी? मोस्ट आईएमपी यहाँ से क्वेश्चन देखिए, ख्याल जो घराना है, ख्याल विख्यात घराना है, गायन है, इनसे रिलेटेड जो क्वेश्चन देखने को मिलते हैं वो देखिए यहाँ पे जो आमिर खान है ये बिल्कुल आपका राइट आंसर रहेगा और आमिर खान से भी बिल्कुल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ओके, तो इन्होंने जो कि इंदौर घराने की स्थापना की थी, ख्याल ख्याति वो विख्यात थे इसके लिए वो, तो इन्होंने जो कि आमिर खान यहाँ से आपका राइटली राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, वर्ष 2016 में किसको जो कि दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो यहाँ पे देखिए के विश्वनाथ जो है इनको दादा साहब फाल्के पुरस्कार से 2016 में क्योंकि सम्मानित किया गया था, तो यहाँ पे आपका ये राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट, ताप्ती नदी का मूल है, ताप्ती नदी का जो कि उद्गम कहाँ से हुआ है ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो देखिए ताप्ती नदी का जो उद्गम हुआ वो मुल्ताई जिले बैतूल से हुआ है। कहाँ से हुआ है? मुल्ताई जिले बैतूल से हुआ है। तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है जो कि ताप्ती नदी मुल्ताई जिले बैतूल से निकलती है। आगे बढ़ते हैं, बोरी वन्यजीव अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन बोरी वन्यजीव अभ्यारण्य से। यहाँ पे देखिए बोरी वन्यजीव जो अभ्यारण्य ये ये भी बहुत बार आपके एग्जाम में पूछा गया है, तो इसका राइट आंसर होगा होशंगाबाद। जी हाँ, बोरी वन्यजीव अभ्यारण्य होशंगाबाद में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, सिस्टर निवेदिता के नाम से किसे जाना जाता है? तो I hope कि आपने इनके बारे में पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा होगा तो आप, आपको पता चल जाएगा इनके बारे में। तो सिस्टर निवेदिता के नाम से मार्गरेट नोबल को पुरुष जो कि जाना जाता है और ये जो है स्वामी विवेकानंद की शिष्या थी। तो यहाँ पे आपको अब पता चली गया हो कौन थी ये। ओके, तो मार्गरेट नोबल के पुरस्कार जो कि नोबल के नाम से इनको जाना जाता था, जाता है सिस्टर निवेदिता को, ये स्वामी विवेकानंद की शिष्या है। आगे बढ़ते हैं, नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो नीति आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं। जिस टाइम पे भी प्रधानमंत्री जो भी रहते हैं वो उस समय नीति आयोग के अध्यक्ष रहते हैं। तो इस समय जो थे नीति आयोग के अध्यक्ष जो कि नरेंद्र मोदी है। तो यहाँ पे आपका फर्स्ट ऑप्शन जो कि बिल्कुल राइट रहेगा। आगे बढ़ते हैं, ऑस्कर जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? मोस्ट आईएमपी, प्रथम अपने आप में आईएमपी हो जाता है, प्रथम लग गया क्वेश्चन में तो। और ये थे आपके भानु अथैया। जी हाँ, ऑस्कर जीतने वाले प्रथम भारतीय जो थे भानु अथैया थे। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी यहाँ स्थित है। तो राष्ट्रीय रक्षा अकादमी जो कि देहरादून में स्थित है। ओके, तो देहरादून में स्थित है राष्ट्रीय रक्षा अकादमी।
आगे बढ़ते हैं। प्राचीन संगीत कला का विद्वान सदैव से किन्हें कहा जाता है? तो प्राचीन जो कि संगीत कला का जो विद्वान कहा जाता है तानसेन को कहा जाता है। ओके, तो तानसेन यहाँ से आप डायरेक्टली याद रख सकते हैं, तानसेन राइट आंसर है आपका। किसने अभिज्ञान शकुंतलम, कुमार संभवम और रघुवंशम जैसे प्रसिद्ध नाटक लिखे हैं? तो ये देखिए आप सभी को इसका राइट आंसर पता है, कालिदास यहाँ पे बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। अभिज्ञान शकुंतलम, कुमार संभवम, रघुवंशम जो कि इनके प्रसिद्ध नाटक हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? तो ये देखिए आपके जो क्वेश्चन में इससे पहले जो पार्ट था हमने करीबन पंद्रह सोलह पार्ट में क्वेश्चन आपको डिस्कस किया था हमने, और ये जो कि दो हज़ार सोलह सत्रह के एग्जाम में पूछा गया तो और सत्रह के एग्जाम में वापस ये पूछा गया है। तो देखिए दो बार ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, एक ही क्वेश्चन डबल पूछा गया है कांस्टेबल की एग्जाम में। तो आप इजीली याद रख सकते हैं इनको कि जो क्वेश्चन है बिल्कुल केयरफुली पढ़िए क्योंकि रिपीट किए जाते हैं। जब एक ही पेपर में जो कि क्वेश्चन रिपीट हो सकते हैं तो बिल्कुल नेक्स्ट जो एग्जाम है उसमें क्यों नहीं हो सकते, तो बिल्कुल आप इनको केयरफुली रीड करिए। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर रहेगा चौबीस जनवरी। जी हाँ, राष्ट्रीय बालिका दिवस जो मनाया जाता है चौबीस जनवरी को मनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं। दो हज़ार सोलह में पुरुष एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी हॉकी टूर्नामेंट किस देश ने जीता? ये जीता था भारत ने। तो यहाँ पे आपका भारत बिल्कुल राइट आंसर है। भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो बिल्कुल आप सभी को पता ही होगा, प्रथम है तो आप सभी ने ये पढ़ ही रखा होगा, नहीं भी पता है तो देखिए ही जस्टिस जो हीरालाल जे कानिया है, हरीलाल बोला जाता है, कहीं कहीं हीरालाल भी आपको देखने को मिलेगा। तो जस्टिस जो कि हरीलाल जे कानिया है, इनको ये जो भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे। नेक्स्ट, उत्तर पूर्वी रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? तो उत्तर पूर्वी रेलवे का जो मुख्यालय गोरखपुर में स्थित है, गोरखपुर यूपी में। तो यहाँ पर आप ये याद रखिए। आगे बढ़ते हैं। वंदे मातरम इनके द्वारा लिखा गया था। जी वंदे मातरम से भी क्वेश्चन पूछा गया है, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर है बंकिम चंद्र चटर्जी। जी हाँ, आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय विज्ञान कांग्रेस का एक सौ तीनवां सत्र कहाँ आयोजित हुआ था? तो ये हुआ था आपका कहाँ पे, मैसूर में ये कि आयोजित हुआ था। देखिए राष्ट्रीय कांग्रेस के जो अधिवेशन है इनसे रिलेटेड जो क्वेश्चन बनते हैं, सत्र जो होते हैं इनसे, तो वहाँ पे इनसे क्वेश्चन बनते हैं। पिछली बार भी पूछे गए थे दो से तीन जो कि क्वेश्चन इससे रिलेटेड आपके एग्जाम में देखने को मिले थे राष्ट्रीय विज्ञान कांग्रेस से। तो बिल्कुल आप इसका राइट आंसर यहाँ पे मैसूर होगा। और ये जहाँ कहीं भी मिले आपको बिल्कुल पढ़ लीजिए, याद रख लीजिए इनको, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं राष्ट्रीय विज्ञान कांग्रेस से। नेक्स्ट, सांची स्तूप का निर्माण किसने किया था? तो सांची स्तूप का जो निर्माण किया था अशोक ने किया था। ओके, सांची अशोक ने किया था और यहाँ पे आपका अशोक बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। दो हज़ार सत्रह में भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई के साथ किसने जो कि कितने सहयोगी बैंक मिले हुए हैं? तो कितने बैंक इसमें मिले हैं? तो ये पांच राइट आंसर रहेगा आपका, पांच जो बैंक है इसके साथ मिले हैं एसबीआई के साथ। नेक्स्ट, पशु के लिए एक ब्लड बैंक लॉन्च करने वाला सबसे पहला राज्य कौन सा बनेगा? तो पशु के लिए एक अलग से ब्लड बैंक जिस देश ने जो जिस राज्य ने जो कि लॉन्च की है वो राज्य है आपका उड़ीसा। जी हाँ, उड़ीसा राज्य जो कि सबसे पहला राज्य बन गया पशु के लिए ब्लड बैंक लॉन्च करने वाला।
नेक्स्ट, पोखरण में पहले नाभिकीय विस्फोटक के साथ निम्नलिखित में से कौन से वैज्ञानिक संबंध उनका जो कि संबंध था उन पोखरण से? तो यहाँ पर राजा रमन्ना जो है इनका संबंध रहा है नाभिकीय पोखरण में सबसे पहले जो नाभिकीय विस्फोट के हुआ था उस समय राजा रमन्ना थे वहाँ के वैज्ञानिक। तो यहाँ पर आप ये याद रख रख सकते हैं इजीली। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिनेमा में भारत को सर्वोच्च जो कि पुरस्कार कौन सा है? तो सिनेमा के क्षेत्र में भारत का सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है? दादा साहब फाल्के पुरस्कार, आप सभी को पता ही है दादा साहब फाल्के पुरस्कार जो है सिनेमा के क्षेत्र में सर्वोच्च पुरस्कार इसको माना जाता है। आगे बढ़ते हैं। तानसेन संगीत समारोह जो कि कहाँ आयोजित किया जाता है? देखिए तानसेन से दो क्वेश्चन इसी जो कि पेपर में पूछे गए, इजीली आप याद रख सकते हैं। तानसेन का जो समारोह आयोजित किया जाता है ग्वालियर में किया जाता है, तो ग्वालियर यहाँ पे बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। कुंडनकुलम नाभिकीय विद्युत परियोजना में रिक्त स्थान में स्थित है। तो ये कुंडमकुलम जो है आपका तमिलनाडु में, जी हाँ तमिलनाडु में स्थित है कुंडमकुलम। नाम से ही क्लियर है, ऐसा अगर आपको नाम देखने को मिलेगा तो यहाँ पे देखिए तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश ऐसे ही जो राज्य है ये, और बाकी की जो राज्य डायरेक्टली आप जो कि उनको बिल्कुल हटा सकते हो और बिल्कुल आप इसका राइट आंसर क्लिक कर सकते हैं, क्योंकि कम चांसेस हो जाते हैं आपका जो कि जो कि सही आंसर क्लिक करने के बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। भाखड़ा नांगल बांध इस नदी पर निर्मित है। तो भाखड़ा नांगल जो बांध है आपका किस नदी पर स्थित है? सतलज नदी पर स्थित है, सतलज नदी पर स्थित है भाखड़ा नांगल बांध। तो देखिए यदि आप बांध से रिलेटेड बहुउद्देशीय नदी घाटी बांध जो याद करना चाहते हैं, gk tricks में आपको वीडियो मिल जाएंगे, वहाँ पर जाकर आप देख सकते हैं। पूरे वीडियो में कम समय में बिल्कुल ज़्यादा जो कि जीके याद कर सकते हैं ईजिली, और आप उन्हें भूल भी नहीं पाएंगे काफ़ी टाइम टाइम तक। नेक्स्ट, 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश की औसत साक्षरता दर क्या थी? 2011 की अगर बात की जाए तो उस टाइम पे जो थी साक्षरता दर उनसत्तर पॉइंट बत्तीस परसेंट थी। जी हाँ, sixty nine point thirty two percent जो कि साक्षरता दर थी 2011 के अनुसार। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। विश्वनाथ आनंद का संबंध जो कि किससे, किसके प्रसिद्ध खिलाड़ी है? तो विश्वनाथ आनंद जो है शतरंज के प्रसिद्ध खिलाड़ी है। जी हाँ, शतरंज के प्रसिद्ध खिलाड़ी है विश्वनाथ आनंद, बहुत ही चर्चित व्यक्ति है ये। मालवा क्षेत्र में सबसे महत्वपूर्ण शहर कौन सा है? तो देखिए पन्ना, उज्जैन, उज्जैन इंदौर, उमरिया रीवा और रेवा भिंड। तो यहाँ पे देखिए आपका राइट आंसर रहेगा उज्जैन इंदौर, क्योंकि यहाँ पे जो ऑप्शन दे रखे हैं उनमें उज्जैन और इंदौर दोनों ही मालवा के अंतर्गत आते हैं, तो यहाँ पे उज्जैन इंदौर दोनों आपका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं। राज्यपाल का कार्यकाल कितना होता है? तो राज्यपाल का जो कार्यकाल होता है कितने वर्ष का होता है ये पूछा गया। पाँच वर्ष का होता है राज्यपाल का कार्यकाल। जी हाँ, देखिए राज्यपाल से भी दो क्वेश्चन पूछे गए। फर्स्ट पूछा गया था राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है, और अब दूसरा आ गया राज्यपाल का कार्यकाल कितना होता है। तो देखिए ऐसे ही जो क्वेश्चन है व्यापम पूछे जाते हैं व्यापम के एग्जाम में, उनसे ही रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फिर जैसा फर्स्ट क्वेश्चन पे फर्स्ट में पूछ लेता है उससे रिलेटेड क्वेश्चन वापस उसके अंदर डीपली जाता है, फिर तो ऐसे ही क्वेश्चन लगातार पूछे जाते हैं सीरीज में। नेक्स्ट, शब्द ड्यूस इससे संबंधित है। ड्यूस शब्द किससे संबंधित है? ये आपका टेनिस से संबंधित है, टेनिस से संबंधित शब्द ड्यूस।
होम रूल लीग की स्थापना इनके द्वारा की गई थी, तो एनी बेसेंट के द्वारा की गई थी होम रूल लीग की स्थापना। देखिए जितने भी जो कि स्थापना जो कि आदि सामाजिक जो संगठन थे उनके वीडियो भी आप इजीली हमने अपलोड कर चुका है और gk tricks में जाकर आप देख सकते हैं, इजीली आप जीके को याद कर सके काफ़ी कम समय में, क्योंकि बहुत सा ज़्यादा कन्फ्यूजन रहता है इनमें जो कि इनकी स्थापना और वर्ष और किसने स्थापना की थी, कौन सा जो कि सामाजिक संगठन, तो इनको याद रख सकते हैं इजीली कम समय में और कन्फ्यूजन भी बिल्कुल आपको नहीं रहेगा। तो gk tricks के माध्यम से आप देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। पहला गैर अमेरिकी time person of the year कौन था? तो पहला जो गैर अमेरिकी time person of the year थे वो थे न, जो कि यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा महात्मा गांधी। जी हाँ, महात्मा गांधी रहेगा पहला आपका जो कि गैर टाइम पर्सन ऑफ जो थे वो, तो महात्मा गांधी यहाँ से आपका राइट आंसर हो जाता है। 2016 में महिला एकल चीन ओपन जो कि बैडमिंटन टूर्नामेंट किसने जीती? तो पीवी सिंधु ने जीती थी। किसने? पीवी सिंधु ने ये जीती थी। आगे बढ़ते हैं। ग्वालियर में पैदा हुए प्रसिद्ध सरोद वादक कौन थे? तो ये थे आपके अमजद अली खान। जी हाँ, अमजद अली खान जो है ग्वालियर में पैदा हुए प्रसिद्ध सरोद वादक हैं। नेक्स्ट, 2016 में समुद्र में असाधारण शौर्य के लिए अंतर्राष्ट्रीय समुद्री जो कि संगठन पुरस्कार किसको प्रदान किया गया था? तो ये किया गया था कप्तान कैप्टन राधिका मेनन को ये जो कि अवार्ड प्रदान किया गया था पुरस्कार। उच्च न्यायालय के जो उच्चतम न्यायालय के मूल अधिकार क्षेत्र में शामिल है, तो देखिए ये किसमें शामिल है? तो ये आपके राष्ट्रीय जो कि यहाँ पे भारतीय जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा भारतीय संघ की विभिन्न इकाइयों के बीच विवाद। तो यहाँ पे देखिए उच्च न्यायालय के मूल अधिकार क्षेत्र में शामिल है तो भारतीय संघ की विभिन्न इकाइयों के बीच विवाद, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकेंड। तो देखिए यहाँ पे जो मोस्ट आईएमपी जो क्वेश्चन थे वही डिस्कस किया था कि आपकी एग्जाम के लिए आपकी और भी तैयारी कंप्लीट हो जाए और आपको पता चल जाए कैसे जो सीरीज है एग्जाम में पूछी जाती है, कंप्लीटली उससे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिससे पहले पूछे गए हैं। तो I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। कि आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ सब जी शेयर जरूर करें। चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाए। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।